ଦିନ ଯେତିକି ପାଖଉଛି ବ୍ରଜରାଜନଗର ଉପନିର୍ବାଚନ ସେତିକି ଉଷ୍ମତା ଭରୁଛି ଏବଂ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ସବୁ ରାଜନୈତିକ ଦଳରେ ମଧ୍ୟ ଜୋରଦାର ଧରିଛି। ଆମ ସହିତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛନ୍ତି ଭୋଜପୁରୀ କଳାକାର ଦିନେଶ ଲାଲ ଯାଦବ ଅଛନ୍ତି। ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଆଲୋଚନା କରିବା। पहले तो सर Odisha में आपका स्वागत है। आज Brajarajnagar आए थे, प्रचार प्रचार मैदान में आप उतरे, तो कैसा माहौल कैसा था?
बहुत अच्छा था और मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ यहाँ के सभी लोगों का जिन्होंने इतना भव्य स्वागत और इतना भव्य रोड शो किया और उनका उत्साह देख के, प्यार देख के यही लगा कि भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में सभी लोग उतर चुके हैं।
जैसे कि पहले अगर देखेंगे तो पहले भी मंत्री मंत्री जी आए थे और बहुत सारे मुद्दा जो हैं Brajarajnagar के बहुत सारे मुद्दा लोगों के सामने लाए। जैसे कि अगर विस्थापितों की अगर बात बोलेंगे, अगर पेपर मिल के बारे में भी बहुत सारे मुद्दा को सामने लाए हैं, तो लग रहा है इस बार बीजेपी बीजेपी का हल्ला बोल होगा इस जगह में।
निश्चित रूप से होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की जो केंद्र की सरकार है वो सभी राज्यों के लिए, पूरे भारत के लिए योजनाएं लेके आती है। अगर कोई भी राज्य उसको पूरी तरह लागू नहीं कर पा रहा है, जैसे डीजल पेट्रोल के दाम में भी अभी कमी ला करके केंद्र सरकार ने गरीबों के लिए काम किया, वो अभी भी मुझे लगता है Odisha में शायद अभी कम नहीं हुआ है। तो ये जो भी योजनाएं केंद्र सरकार की आ रही है, अगर उससे कोई भी राज्य सरकार लागू नहीं करती है तो भारतीय जनता पार्टी हल्ला बोल करेगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी गरीबों के लिए काम कर रही है।
सर, जैसे कि आप बोल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी गरीबों के लिए काम कर रही है, लेकिन अगर देखा जाए राज्य सरकार भी जो है बीजेडी भी अब ग्राउंड में काम कर रहा है। बीजेडी के बहुत सारे मंत्री भी यहाँ पे Brajarajnagar में लगभग एक महीना हो चुका है यहाँ पे रह चुके हैं और लोगों के पास जा रहे हैं, ग्राउंड बूथ में वो लोग काम कर रहे हैं। तो बीजेपी का ग्राउंड अगर आप अभी यहाँ प्रचार में आए, लोगों के पास मिले और बहुत सारे जो बीजेपी कर्मी हैं उनके साथ भी आप मिले हैं, तो ग्राउंड का अगर अगर बात बोला जाए तो ग्राउंड रूट में बीजेपी का क्या अभी स्थिति क्या है Odisha का Brajarajnagar में?
Brajarajnagar में मैंने जो देखा, लोगों के चेहरे पे जो खुशी देखी, जो उनका उत्साह देखा भारतीय जनता पार्टी को लेकर के, वो बड़ा कमाल का था। और मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में लोग जिस तरह उत्साह दिखा रहे थे, उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी भारी मतों से विजयी होगी।
देखिए, अगर देखा जाए तो Brajarajnagar की हिस्ट्री के बारे में अगर हम देखेंगे, पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में, पहले कांग्रेस था, फिर बीजेपी आया, फिर उसके बाद बीजेडी का अभी राज यहाँ पे कुछ चल रहा था, तो लग रहा है पहले जो हार है उसका अभी फिर से फिर से आएगा, बीजेपी कमबैक करेगा, ऐसा कुछ लग रहा है?
मुझे लगता है कि सरकारें आती जाती रहती हैं, लेकिन उसमें जो जनता है वो देखती है कि उनके हित में कौन सी सरकार अच्छा काम कर रही है। तो आज जिन जिन राज्यों में आप देख लीजिए बीजेपी की सरकार है, चाहे हमारे उत्तर प्रदेश में है, चाहे बिहार में है, जिन जिन राज्यों में है, वहाँ पे जिस तरह से काम कर रही है बीजेपी, उसको देखते हुए Odisha की जो जनता है वो भी समझ रही है कि हमें फिर से बीजेपी को लाना है, क्योंकि बीजेपी वो पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी, जो देश के हित में काम कर रही है और हम लोग दल से ऊपर उठ के देश के लिए काम करते हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में आज भारत का डंका पूरे दुनिया में बज रहा है। चाहे वो कोरोना काल में आप देख लें जिस तरह से लोगों के लिए प्रधानमंत्री जी ने काम किया, पूरे देश के लोगों के लिए काम किया, उसको देखते हुए ही जिन जिन राज्यों में चुनाव हो रहा है वहाँ भारतीय जनता पार्टी को समर्थन मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत मिलेगी।
अगर सर अगर देखा जाए कांग्रेस की बात बोलेंगे, Odisha में उसका स्थिति लगभग अच्छा नहीं है, लेकिन जो अगर बात बोलेंगे कांग्रेस के जो प्रार्थी हैं वो भी बोल रहे हैं कि इस बार जो है लोग समझ चुके हैं, बीजेडी का जो स्ट्रेटजी है, बीजेपी का जो स्ट्रेटजी है, लोग समझ चुके हैं। लोग अब धीरे धीरे कहीं ना कहीं अगर बाकी राज्यों की अगर स्थिति देखेंगे, इलेक्शन के बारे में अगर देखेंगे तो फिर से जो कांग्रेस बोल रहा है कि कम बैक कम बैक करेंगे, और म्यूनसिपालिटी में भी इस बार जो इलेक्शन हुआ था वो कहीं ना कहीं कांग्रेस ने अपना जो है पासा पलटा हुआ, पलट के आया है। तो इस बार कांग्रेस का स्थिति को आप कैसे देख रहे हैं Odisha के Brajarajnagar में?
मुझे लगता है कि Brajarajnagar में मैंने जितना देखा लोगों को और जिस तरह से उनसे बातचीत हुई और जिस तरह की बातें उनसे निकल के आई, उससे यही पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी पे जो भरोसा, जो विश्वास जनता को है वो कायम है। और मुझे लगता है कि अब आपको यही देखने मिलेगा कि जिस तरह से देश के बाकी राज्यों में बीजेपी की लहर आई और लगातार बनते ही जा रही है, वैसे Odisha में भी आपको वो लहर दिखेगी।
और सर अगर पेट्रोल की बात बोलेंगे, डीजल की बात बोलेंगे, नौ रुपया कम हो गया, तो जो है राज्य सरकार भी जो भाट और टैक्स जो स्टेट गवर्नमेंट ले रहा है उसको कमाना चाहिए कि आपको कैसा लग रहा है?
उनको कम करना ही चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी सरकार हो, सरकार को काम करना होता है जनता के लिए, जनता के हित के लिए। तो जब केंद्र सरकार कोई निर्णय लेती है पूरे देश के लिए, तो राज्य सरकारों की ये जिम्मेदारी होती है कि वो जनता के हित में सोचे और अगर कोई भी योजना आती है जनता के हित में तो उसे लागू करे। तो आज जब केंद्र सरकार ने डीजल पेट्रोल का दाम कम कर दिया और लोगों को महंगाई के मार से बचाने की कोशिश कर रही है, तो ये हर राज्य सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि वो भी उसको लागू करे।
और सर अगर बीजेडी की बात बोलेंगे तो राज्य सरकार की बात बोलेंगे, राज्य सरकार की एक स्ट्रेटजी है जो भी अगर देखा जाए तो जो है महिलाएं के महिला को ज़्यादा प्राधान्य दे रहे हैं टिकट देने में। ये जो अभी भी अगर देखेंगे आप तो इस बार जो है ये जो सिंपैथी वोट होगा क्या बीजेडी के लिए, सिंपैथी वोट होगा कि सिंपैथी वोट होगा क्या? क्योंकि अगर बीजेडी के जो प्रार्थी थे पहले यहाँ पे, उनके डेथ होने के बाद उनके जो है धर्मपत्नी को दिया गया है, तो ये जो सिंपैथी वोट का एक जो स्ट्रेटेजी है बीजेडी कहीं ना कहीं खेल रहा है क्या लोगों के साथ?
देखिए, सब लोग अपनी स्ट्रेटजी खेलते हैं, सब लोग चाहते हैं कि हम कुछ ऐसा करें जिससे
सिंपैथी वोट प्रभाव ले, लेगा क्या? अगर
नहीं, मुझे लगता है सिंपैथी वोट नहीं होता है। वोट वो होता है कि जनता के लिए जो काम करे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ की राज्य सरकार कम ही नहीं कर पा रही है। तेल और डीजल का जो दाम है, जो जनता के लिए किया गया है उसको कम, जब वही नहीं कर पा रही है तो जनता समझती है कि हम जिस सरकार के लिए हमने समर्थन दिया था वो जब हमारे लिए काम नहीं कर पा रही है तो उसे रखने का कोई फ़ायदा है नहीं। तो मुझे लगता है कि इसका असर ज़रूर होगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिन जिन राज्यों में है या केंद्र सरकार की है, उन्होंने जो काम किया है उस काम के दम पे भारतीय जनता पार्टी।
सर, Brajarajnagar की बात बोलेंगे तो जो वहाँ यहाँ पे एक विस्थापित एरिया है, लखनपुर एरिया, वो अभी तक राज्य सरकार उनके डिमांड को पूरा नहीं कर पाए पा रहे हैं। तो बीजेपी अगर यहाँ पे इस बार चुनाव में विजेता हो रहा है तो उन लोगों के बारे में बीजेपी क्या क्या काम करेगा, ऐसा कुछ बात हुआ है?
बिल्कुल, हमारे जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, आपके यहीं से हैं, और धर्मेंद्र प्रधान जी हमारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं और शिक्षा मंत्री हैं, तो उनके उनका प्रभाव जो है भारतीय जनता पार्टी में बहुत ही अच्छा है। तो उनके क्षेत्र की जो भी समस्याएं हैं उस पर काम करने के लिए वो मजबूती से काम करेंगे और मुझे लगता है कि ये सारी समस्याएं धर्मेंद्र प्रधान जी उसको नज़र में रख करके और उसका समाधान करेंगे।
ନିହାତି ଭାବରେ ଦେଖୁଥିଲେ ଆମ ସହିତ ଥିଲେ ଯାଦବଜୀ, ଯାହା କହୁଥିଲେ କି ଯେଉଁ ପେଟ୍ରୋଲ ଏବଂ ଡିଜେଲର ଦର କମେଇବାକୁ ନେଇକି ଦର କମେଇବା ପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରକୁ ସେ ନିବେଦନ କରିଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟପଟେ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର ମଧ୍ୟ ହେଭିୱେଟ୍ ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ଆସୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଥର ବିଜେପି ବ୍ରଜରାଜନଗରରେ ନିଜର ହଲ୍ଲାବୋଲ କରିବ ବୋଲି ଯାହା ଯାଦବଜୀ କହୁଥିଲେ। ତେବେ ଦେଖିବାର ବାକି ରହୁଛି ଆଗାମୀ ଏକତିରିଶ ତାରିଖ ଯେତେବେଳେ ନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି Brajarajnagar ବାସିନ୍ଦା କୋଉଥିରେ ମୋହର ମାରୁଛନ୍ତି। ବ୍ରଜରାଜନଗରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ସନ୍ତୋଷ ଘଡ଼େଇଙ୍କ ସହ ଶତ୍ରୁପା ସାମନ୍ତରାୟ, Argus News।